नमस्कार, आप देख रहे हैं SILK TV, मैं हूं आपके साथ विजेता घोष। देश में कोरोना काल चल रहा है, लेकिन बिहार में सिर्फ और सिर्फ चुनाव का चक्र चल रहा है। जैसे जैसे बिहार में सियासी पारा चढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे चुनाव की चक्की में कोरोना वायरस पिसता जा रहा है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जिस तरह चुनाव आयोग के निर्देश के बावजूद भी नेताओं के जनसभा में लोगों की भीड़ उमड़ रही है, इससे तो यही अनुमान लगाया जा सकता है कि बिहार में कोरोना था ही नहीं। आज जनसभा को संबोधित करने नेता प्रतिपक्ष और पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और उनके बड़े भाई तेज प्रताप यादव भागलपुर के सनहौला पहुंचे। जनसभा को संबोधित करते हुए तेजस्वी यादव ने नीतीश सरकार पर जमकर निशाना साधा। इन सब के बीच नया क्या है, आइए आपको बताते हैं। जनसभा में संबोधन करने आए तेजस्वी यादव और तेज प्रताप यादव के हेलीकॉप्टर का आज ईंधन ही खत्म हो गया और इसे लेकर दोनों भाइयों को करीब 45 मिनट तक वहीं कड़कती धूप का स्वाद लेते इंतजार करना पड़ा। ईंधन का इंतजार करते हुए दोनों भाई वहां खड़े लोगों से मजाकिया अंदाज में बात करते हुए भी दिखे। ईंधन के आने के बाद नेता प्रतिपक्ष और पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और उनके भाई तेज प्रताप यादव ने राहत की सांस ली। वहीं कहलगांव से महागठबंधन प्रत्याशी शुभानंद मुकेश और रामविलास पासवान के पक्ष में मतदान की अपील करते हुए दूसरी सभा की ओर दोनों ने अपनी उड़ान भरी। इस खबर में बस इतना ही। देखते रहिए SILK TV. अगर ये video आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज SILK TV को फॉलो करें और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।